Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what was the black power movement. तो इस क्वेश्चन का मतलब है black power movement क्या था। तो मूवमेंट यानी क्या होता है स्टूडेंट्स? मूवमेंट यानी होता है आंदोलन या एक तरह की लड़ाई बोल सकते हैं आप। तो black power movement क्या है, तो चलिए समझते हैं इसके आंसर को। तो ये जो मूवमेंट है स्टूडेंट्स, जो आंदोलन है, जो लड़ाई है, वो स्टार्ट हुई थी 1966 में और ये चली 1975 तक के, जो कि एक तरह का मिलिटेंट एंटी रेसिस्ट मूवमेंट था, आंदोलन था, लड़ाई थी। तो यहाँ पे मिलिटेंट का मतलब है इस लड़ाई में ऐसे लोग भी शामिल थे जो कि लड़ने के लिए भी तैयार थे, काइंड ऑफ मिलिट्री, क्योंकि मिलिट्री भी हमेशा लड़ने के लिए, अपने देश को बचाने के लिए लड़ती है, तो उसी टाइप के लोग इस मूवमेंट में शामिल थे। एंटी रेसिस्ट यानी कि, कि जो कास्ट को लेकर के जो भेदभाव हो रहे हैं वो खत्म हो, उसके लिए लड़ाई लड़ी जा रही थी, ये मूवमेंट किया जा रहा था, आंदोलन किया जा रहा था। एंड यही कारण है कि इस black power movement में वो लड़ने तक के लिए भी तैयार थे, वायलेंस करने के लिए तैयार थे, हिंसा करने के लिए तैयार थे अगर उनको जरूरत पड़ेगी तो। एंड इसी वजह से यूएस में यानी कि अमेरिका में कास्ट को लेकर के जो भेदभाव थे, जिसको रेसिज्म बोला गया है, तो इस रेसिज्म को, कास्ट के भेदभाव को खत्म करने के लिए अगर जरूरी पड़ा तो वो लोग वायलेंस करने के लिए भी यानी कि लड़ाई करने के लिए भी तैयार थे। और ये उनको बिल्कुल सही एडवोकेट कर रहे थे, सही बता रहे थे कि अगर जरूरत पड़ेगी तो हम लड़ने के लिए भी पीछे नहीं हटेंगे। तो इस मूवमेंट का एक्चुअल रीजन क्या है स्टूडेंट्स, मैं आपको बताता हूं। सेवनटीन सेंचुरी से लेकर के नाइनटीन सेंचुरी तक के जो अमेरिकन्स थे वो लोग अफ्रीका के लोगों को स्लेव बना करके, गुलाम बना करके अपने देश में ला रहे थे, अमेरिका ला रहे थे और उनसे अपना काम करवाते थे। और जनरली क्या होता है, अमेरिकन्स जो है वो कलर में गोरे होते हैं, फेयर होते हैं, और अफ्रीकन जनरली काले होते हैं, कलर में ब्लैक होते हैं। तो उनको लाने के बाद, उनसे काम कराने के बाद उनसे भेदभाव किया जाता था क्योंकि वो कलर में काले थे और दूसरे देश के थे, अफ्रीका के थे। तो उनको जो ये भेदभाव किया जा रहा था कास्ट को लेकर के, कलर को लेकर के, जिससे वो परेशान थे और आखिर परेशान होकर के उन्होंने एक लड़ाई स्टार्ट की है जिसका नाम पड़ा the black power movement. And इसलिए ये लड़ी गई थी क्योंकि वो इस भेदभाव को, इस कास्ट को लेकर के या कलर को लेकर के जो उनमें भेदभाव थे, जिसको रेसिज्म बोला गया है, उसको खत्म करना चाहते थे। यही इस मूवमेंट का मकसद था। तो यहाँ पे कुछ टर्म्स आए स्टूडेंट्स जिनके मीनिंग आपको पता होना चाहिए। एमर्ज यानी कि स्टार्ट होना, लास्टेड टिल यानी कि कब तक चला ये, कब तक खत्म हुआ, एंटी रेसिस्ट यानी कि कास्ट को लेकर के जो भेदभाव किया जा रहा है उसका विरोध करना, उसके खिलाफ जाना, एडवोकेट यानी कि बताना या फिर वकालत करना, वायलेंस यानी कि लड़ाई झगड़ा या हिंसा, और रेसिज्म यानी कि कास्ट को लेकर के भेदभाव। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है?
आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।